Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plants space. Last time अपनी गार्डनिंग वीडियोस के साथ साथ हमने अपनी गुजरात ट्रिप की वीडियोस भी आपसे शेयर की थी, जो कि आपने काफ़ी पसंद किया था। और इस बार भी हम सोच रहे हैं अपनी गार्डनिंग वीडियोस के साथ साथ अपनी नेक्स्ट ट्रिप की वीडियोस भी आपसे शेयर करें, जो कि होगी बनारस यानी वाराणसी के बारे में। और काशी तो आप जानते ही हैं कितनी प्रसिद्ध नगरी है और सबसे प्राचीन नगरी भी है, तो हमारे साथ साथ आपको भी उसमें घूमने में मज़ा आएगा, क्योंकि हम तो घूम चुके, अब आपसे शेयर करेंगे कि हम कहाँ कहाँ गए, क्या क्या जगह हमने एक्सप्लोर की, और आपको भी शायद अच्छा ही लगेगा। वैसे तो आपको बहुत सारी ट्रैवलिंग वीडियोस मिल जाएंगी वाराणसी के बारे में, लेकिन हमने जो अपनी नज़र से देखा, एक्सप्लोर किया, वो आपसे शेयर करेंगे, क्योंकि हमने भी काफ़ी वीडियोस देखी थी वाराणसी के बारे में, लेकिन उससे भी कुछ ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस हमारा रहा जो कि आपसे शेयर करेंगे। गुजरात का एक्सपीरियंस हमने लिया था ट्रेन से, क्योंकि हम दूसरे स्टेट में जा रहे थे और स्टेट टू स्टेट जब आप ट्रैवल करते हैं तो सबसे अच्छा जो रहता है वो ट्रेन ही रहती है। लेकिन अभी हमें उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश ही जाना था, तो हम गए फ़्लाइट से, जो कि वो भी अच्छा रहा, क्योंकि जब आप ट्रेन से जाते हैं वाराणसी तो आपको लगभग ग्यारह बारह घंटे लगेंगे और आप फास्ट ट्रेन से जाते हैं तो आपको लगभग छः से आठ घंटे लग सकते हैं। और airplane से आप बहुत कम टाइम में पहुंच जाते हैं। अलग अलग फ़्लाइट्स की टाइमिंग अलग अलग है, कोई एक घंटे में है, कोई एक घंटा पच्चीस मिनट में है, तो इस तरह से। लेकिन हर चीज़ का अपना अपना एक्सपीरियंस होता है, अपना अपना एक्सपीरियंस ज़रूर लेना चाहिए। ट्रेन का भी लेना चाहिए, बस का भी लेना चाहिए, कार का भी लेना चाहिए, टैक्सी का भी और airplane का भी। जीवन में जहाँ मौका मिले वो चीज़ एक्सपीरियंस ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि लाइफ बहुत छोटी है, तो जितना एक्सपीरियंस आप ले सकते हैं उतना लीजिए। और मेरा तो यही कहना है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिले उतना ज़्यादा से ज़्यादा सीखना चाहिए, जो कि मैं भी Plantss Space से बहुत कुछ सीखी हूँ। तो हम लैंड कर चुके हैं वाराणसी में, और जी ट्वेंटी की वजह से काफ़ी जगह डेकोरेशन भी थी और पूरे बनारस में भी आपको जगह जगह जी ट्वेंटी का रंग देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे जैसे उसकी डेकोरेशन हुई होगी वो सब आपको देखने के लिए मिलेगा। एयरपोर्ट पर पहुंचने पर ही हमारी चाय घर पर तैयार हो चुकी थी, हमें कहीं जाना था क्योंकि होटल में जो चेक इन था वो बारह बजे का था और उससे पहले हमें कहीं जाना था। वाराणसी एयरपोर्ट पर उतरने के बाद लाल बहादुर शास्त्री जी को नमन किया, क्योंकि यहाँ का जो एयरपोर्ट है वो उत्तर प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो जब भी आप कहीं बाहर फर्स्ट टाइम घूमने जा रहे हैं तो अगर आप ट्रेन से जा रहे हैं तो जो रेलवे स्टेशन है, और अगर आप फ्लाइट से जा रहे हैं तो जो एयरपोर्ट है, एक बार उसको पूरा घूमकर ज़रूर देखिए, क्योंकि वहाँ पर भी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो उस जो आप देश है या जो जगह है या जो स्टेट है या कोई भी जगह है वहाँ को वो रिप्रेजेंट करता है। वहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो जहाँ आप पहुँचे हुए हैं उस जगह को दर्शाती हैं कि यहाँ पर फेमस क्या है, क्या प्रसिद्ध है और क्या-क्या जगह हमें जानी चाहिए। हम गुजरात गए थे तो वहाँ के रेलवे स्टेशन पर भी काफ़ी जगह लिखा हुआ था कि यहाँ पर कौन-कौन सी जगह घूमने के लिए हैं। और वाराणसी की एक सबसे अच्छी खूबसूरती जो मुझे लगी वो वहाँ की जो वॉल पेंटिंग है वो मुझे बहुत अच्छी लगी, जो कि वहाँ की खूबसूरती को दर्शा रही थी। अब जो भी गंगा स्नान है या वहाँ का काशी विश्वनाथ मंदिर है नंदी भगवान हैं या सारनाथ हैं, उनके बुद्ध को लेकर काफ़ी सारे वहाँ पर पेंटिंग की हुई थी। तो पूरे शहर में आपको ये ज़्यादातर जगह देखने के लिए मिलेगा। और जब आप गंगा घाट वाली जगह पर जाएंगे, वहाँ की जो गलियाँ हैं वहाँ पर भी आपको पूरी जो दीवार है वहाँ की, वहाँ पर आपको बहुत सारी खूबसूरत पेंटिंग्स देखने के लिए मिलेंगी, जो कि हम ब्लॉग में आगे आपसे शेयर करते ही रहेंगे। हमें जहाँ रुकना था वहाँ रुकने के बाद हम 12 बजे से पहले ही निकल पड़े अपनी डेस्टिनेशन की तरफ, यानी अपने होटल की तरफ। और वहाँ पर पहुँचने के लिए हमें रिक्शा करने पड़ते हैं, थोड़ी ही दूरी पर उतर जाना होता है। वहाँ से गोधौलिया चौक तक आपको रिक्शा ही मिलेंगे, वहाँ और कुछ नहीं चलता है, अंदर आपको रिक्शा से ही जाना होगा। अब बनारस में रिक्शा की खूबसूरती हमें ये लगी कि पहले आप बैठेंगे, यानी बिठाए जाएंगे पहले आप रिक्शा में, और तब आपको कहाँ जाना है ये आपको बीच रास्ते में बताना होगा, यानी कि चलते जाओ चलते जाओ, बीच रास्ते में बताओ आपको जाना कहाँ है। तो यही होता है, वहाँ पर बहुत सारे रिक्शा वाले आपको पकड़ लेंगे और वो अपने ही रिक्शा में बैठाने के लिए बोलेंगे। तो हमारे तो खैर 3-4 रिक्शा थे एक साथ थे, तो जो एक रिक्शा था उसी को ही फॉलो करना था उनको। अपने आप में एक बहुत ही मज़ेदार शहर है, बहुत अच्छा लगेगा आपको, एक बार ज़रूर जाइएगा। और अब हम अपने होटल में पहुंच चुके हैं, अब आगे की वीडियो आपसे शेयर करते ही रहेंगे और बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आपको देखने के लिए मिलेंगी, इसीलिए हमारे साथ बने रहिएगा। कोई क्वेरी हो गार्डनिंग से रिलेटेड तो पूछिएगा। Thank you.